चार साल पहला मुकदमा जिसको लेकर राहुल गांधी को घेरा जा रहा था, मोदी सरनेम को लेकर राहुल गांधी पर निशाना साधा गया था। संसद सदस्यता रद्द हो गई थी और दो साल की सजा सुनाई गई थी। और अब इसी सजा को चुनौती देने के लिए और दो साल की सजा के तौर पर बेल मांगने के लिए राहुल गांधी ने अपना कदम उठा दिया है। नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं S P N nine news. दरअसल आज SuratCourt फिर जाएंगे राहुल गांधी और राहुल गांधी उसी याचिका को चुनौती देंगे जिसके तहत उन पर शिकंजा कसा गया था, यानी कि मोदी सरनेम को लेकर चार साल पहले जब राहुल गांधी ने एक रैली के दौरान मोदी सरनेम वालों को चोर कहा था, उसी को लेकर उन पर शिकंजा कसा गया था। यहाँ पर देखा गया था कि दो साल की सज़ा सुना दी गई थी और अयोग्य घोषित कर दिए गए थे, जिसके तहत संसद सदस्यता रद्द हो गई थी उनकी। तो तमाम यही कयास लगाए जा रहे थे कि संसद सदस्यता रद्द होने के बाद राहुल गांधी चुनाव में नहीं देखे जाएंगे, लेकिन आगामी चुनाव को देखते हुए और अपनी सज़ा के तौर पर रिहाई मांगते हुए राहुल गांधी ने चुनौती दे दी है। आज राहुल गांधी SuratCourt जाएंगे, वहां पर अपनी बेल के लिए अर्जी देंगे और वहां पर देखा जाएगा कि इस वक्त राहुल गांधी पर क्या फैसला आता है। अभी कोर्ट पहुंचे नहीं है, कोर्ट पहुंचेंगे, वहां फैसला होगा, क्या कुछ होगा ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि सबकी निगाहें उन्हीं पर टिकी हुई हैं। लगातार देखा जा रहा था कि विपक्ष एकजुटता पेश कर रहा था राहुल गांधी के समर्थन में। वहीं राहुल गांधी ने अपनी मां सोनिया गांधी से मुलाकात भी की थी कोर्ट जाने से पहले। अब वहीं पर यह चर्चा है कि राहुल गांधी अकेले नहीं जाएंगे ना, वहाँ पर आप देखेंगे कि तमाम Congress नेता तो मौजूद होंगे, साथ ही साथ आप देखेंगे कि तीन राज्य के मुख्यमंत्री भी वहां मौजूद होंगे राहुल गांधी के साथ, यानी कि राहुल गांधी के साथ काफिला चलेगा फिर से और वहां पर Congress हल्ला बोलता हुआ नजर आएगा। देखा जा रहा है कि यहाँ पर राहुल गांधी के साथ अशोक गहलोत भी मौजूद हैं, भूपेंद्र बघेल भी मौजूद हैं, सुखविंदर सिंह सुक्खू भी मौजूद हैं। ये भी अलग-अलग राज्य के मुख्यमंत्री हैं और उनकी बहन प्रियंका गांधी वाड्रा भी उनके साथ कदम के साथ कदम मिलाती हुई दिखाई दे रही हैं। अभी देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि कोर्ट पहुंचने के बाद राहुल गांधी पर क्या फैसला आता है। जो चुनौती दे रहे हैं राहुल गांधी दो साल की सज़ा को लेकर, उस पर क्या देखा जाता है और इस मुद्दे को लेकर आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।